नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से हमारे YouTube channel में। दोस्तों, बहुत से लोगों के द्वारा पूछा जाता है कि राजा का अर्थ क्या होता है, तो आज हम इस वीडियो में राजा के अर्थ या मतलब को अच्छी तरह से जानेंगे। हम जानेंगे कि राजा का अर्थ क्या होता है या राजा का मतलब क्या होता है, यानी राजा के मतलब को पूरी तरह से समझेंगे। तो वीडियो को पूरा देखें और वीडियो अच्छा लगे तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर देना। दोस्तों, सबसे पहले हम जान लेते हैं कि राजा का अर्थ क्या होता है। दोस्तों, राजा का अर्थ होता है वह जो राज्य का मालिक हो, यानी भूप या नृपति। यानी इसे इस तरह से भी समझा जा सकता है, वह व्यक्ति जो कि पूरे भूखंड या राज्य पर जो राज करता है वह राजा होता है। एक राजा अपनी प्रजा को हमेशा खुश रखता है। अगर प्रजा पर किसी तरह की मुसीबत आती है तो राजा अपनी प्रजा की हिफाजत करता है। राजा के अर्थ को हम अलग-अलग तरीके से समझा सकते हैं, जो कुछ इस तरह से हैं। वह जो भूमि या प्रदेश का स्वामी हो यानी भूपति, वह जो देश का स्वामी हो यानी नृपति, वह जो बड़े साम्राज्य का स्वामी हो यानी बादशाह, वह जो दंड धारण करता है यानी दंडधर, वह जो राजाओं का राजा होता है यानी नरेश, वह जो कि दुनिया पर शासन करता है यानी लोकेश, वह जो राजाओं का राजा होता है यानी राजाधिराज, वह व्यक्ति जो कि जनता की रक्षा करता है, वह जो किसी भूमि या जनता पर शासन करता है, जनता पर शासन करने वाला, वह जो प्रजा की रक्षा करता है, वह जो किसी राज्य को चलाता है। इस तरह से दोस्तों हम कह सकते हैं कि राजा शब्द के अनेक मतलब होते हैं। वैसे आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राजा का मतलब किसी भूभाग पर शासन करने वाला व्यक्ति होता है। इसके अलावा दोस्तों राजा शब्द के कुछ वाक्य में प्रयोग भी कर लेते हैं। तो राजा शब्द के वाक्य में प्रयोग कुछ इस तरह से होते हैं। नंबर वन, जब राजा के घर में बेटी का जन्म हुआ तो राजा साहब ने पूरे राज्य में ढोल बजवाई। नंबर टू, आज राजा साहब के यहाँ युवराज का राज तिलक होने वाला है। नंबर थ्री, आज राजा जी के बेटे का विवाह है, तभी पूरा राज्य खुश नजर आ रहा है। नंबर फोर, हमारे राजा इतने ताकतवर हैं कि वे किसी से नहीं हारते। इस तरह से दोस्तों राजा का अर्थ होता है और राजा का वाक्य में प्रयोग किया जाता है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे ही वीडियो समय-समय पर प्राप्त करने के लिए बेल आइकन को दबा दें। अंत में कमेंट में बताएं कि आप किस शब्द के अर्थ के बारे में जानना चाहते हैं, हम उस पर एक अलग से वीडियो बना देंगे।